कल को पीएम पे कोई हमला हो जाए उसकी जिम्मेदारी आपकी बनेगी ये बनेगी कर तो गवरनर हाँस से किसानों के साथ रहेंगे या गवरनर हाँस ठोड़न जब बरत प्रदान मंतरी जी जी चाहेंगे है जो सरकार किसानों के साथ नहीं है उसका दिया हुवा पद आप जैसा स्वाभी मानिनिता कैसे रख सकता है। ले बई, गल्पी होगा के पुराने नेता है, वो किसानों के सबसे बड़े नेता रहे, चौधरी चरण सिंग के शिष्य रहे, लेकिन वो चौधरी चरण सिंग से लेकर वीपी सिंग, मुलायम सिंग और बीजेपी कई सियासी खेमों में रह चुके हैं, वक्त वक्त पर पार्टिया बदलते रहे, जै इसके पहले इनका करियर देखे, 1974, चौदरी चरंड सिंग के भारतिय करांती दल से बागपत सीट से विधायक बने, बागपत से विधायक बने, तब ये चौदरी चरंड सिंग के साथ बने, एमेर्जेंसी में, 1977 में जेल गए, 1977, जेल भी चले गए, 1980 से 85 तक, लोकदल से राज्यसभा के सांसद रहे, 1980 to 85, लोकदल में रहे, उसके बाद, 1980 से 89 तक, 85 to 89, फिर कॉंग्रेस में चले गए, मतलब लोकदल से चूटे, तो कॉंग्रेस से राज्यसभा सांसद बने, कुरसी इनको चाहिए, पार्टी बदलते रहो, इसलिए देखें, वो राज्यपाल वाली कुरसी भी नहीं चूट रहे, भोफर्ज के मुद्दे पर वो कॉंग्रेस से अलग होकर, वी-पी झिंच के साथ चले गए, फिर 1989 में अली गजर से लोगसभा चुनाव लड़ा और जीत कर वी-पी सिंच सरकार में मंत्री बने, 1989 में कहां चले गए VP सिंग के साथ वहां मंत्री बन गए उसके बाद वो फिर उनको छोड़ा इनको छोड़ा तो मुलायम सिंग के साथ चले गए फिर 1996 में वो समाजवादी के टिकेट समाजवादी पार्टी के टिकेट पर अली गड़ से लोगसवादी चुनाव लड़े और हार गए बाद में मुलायम सिंग की समाजवादी पार्टी छोड़ कर BJP में आ गए मतलब सफा से निकले, SP से निकले फिर BJP आ गए 2004 में वो BJP के टिकेट पर बागपत से लोगसवादी चुनाव लड़े और जम्मू कश्मीर से जब आटे तो गोआ और फिर वहाँ से मेगाले के राज़िपाल बने कूरसी इनको लगातार मिली और कूरसी इनसे चूटती नहीं छोड़ने रहे और बार-बार में इसलिए कह रहा था इंटर्व्यू में कि कुरसी छोड़ न दीजिए तो पहले बोले कुरसी जो है वो मुझे प्रदान मंत्री ने दिये आपके बोलने पर क्यो छोड़ दूँ और फिर उनी प्रदान मंत्री के लिए कह रहे थे कि इंदरा गांदी का क्या हाल हुआ था और बाद में फिर क्या बोले कि प्रदान मंत्री ने मुझे कुरसी थोड़े दिये जब मैं चाहूँगा मैं छोड़ दूँगा तो अपने ही बातों में फसते चलेगा लेकिन ये सत्यपाल मलिक अगर वाकई किसानों के साथ होते तो कुरसी के मौ में नहीं फसे होते अगर वाकई किसानों के साथ होते तो उनको समझाते कि इन तीनों कानूनों में कैसे उनका जो पिछला दर्द था वो मिट सकता था अगर वाकई किसानों के साथ होते तो इस देश में MSP का कानून लाना कितना मुश्किल क्या नामुम्किन है वो समझाते अगर वाकई किसानों के साथ होते तो उनको बताते कि इसी देश में किसानों के लिए क्या-क्या हो रहा है जो बीते कई सालों में नहीं हुआ लेकिन वो ये बताने लगे कि कैसे इंदरा गांधी को भी नहीं छोड़ा था इन लोगों ने